हाँ जी तो मैं बाहर जाने के लिए बिल्कुल हो गई हूँ रेडी और मेरे साथ रेडी है मेरा बैग और मेरे साथ मेरी लाडो। <laughs> तो फिर मिलते हैं बाहर। तो ये चले हम बाहर। और यहाँ मैं अपनी फेशियल प्रोफाइल चेक कर रही थी। यहाँ पे लोकेशन काफ़ी अच्छी थी तो सोचा एक दो रील शूट कर लेते हैं। फिर मैंने समझाया कि शूट कैसे करना है और ये रहे उसके कुछ क्लिप्स। एक बारी में मुझे कुछ ठीक नहीं लगा तो मैंने लिया टेक टू। आप सबने तो शॉर्ट्स देख लिया होगा। हाँ जी तो हम लोग आए थे यहाँ पे घूमने और हम लोगों की हो गई टाई टाई फ़िश क्योंकि हो गई बारिश, आपने देख लिया। और इतना मतलब ज़्यादा ठंड है ना, एक तो सर्दी का मौसम, उसके ऊपर बारिश तो इतना तो मैंने क्या कहना अपना शॉल ओढ़ लिया और मेरी बहन ना <laughs> उसने अपना हुडी, ठीक है। अच्छा तो सुन। फिर जो इसके लिए मैं लेके आई थी चॉकलेट सरप्राइज़ के तौर पर अपने हाथों से बनाकर इसको दे दिया। लेकिन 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 मेरे जो ट्विंस हैं ना, मेरा पपलू फीड करने में ज़रा भी नहीं चुकते, टिफ़िन खोल के हाफ़ चॉकलेट खा भी लिए थे। तो जी बिल्ली की नज़रों से मछली भले ही बच सकती है, पर मेरे ट्विंस के नज़रों से चॉकलेट और पेस्ट्री का बचना तो नामुमकिन है। और इसको चॉकलेट बहुत ज़्यादा पसंद आई, बिल्कुल मार्केट की तरह। और ये आ, सोच के कंफ्यूज हो गई कि सच में ये मैंने बनाया है या फिर मार्केट से लाकर ऐसे ही दे दी है। खैर ब्लॉग देखने के बाद तो ये मान ही लेगी। और इसके साथ जितना भी टाइम स्पेंड करती हूँ ना, चाहे घर में हो बाहर हो कहीं पे भी, बस हमारी मस्ती ही चलती रहती है। और मुझे हंसी के दौरे भी पड़ते हैं, इतना हंसाती है सच में। और सच में मैं ब्लेस्ड हूँ ऐसी बहन पाकर जो इतना ख्याल रखती है मेरा। और चॉकलेट खाते हुए भी ये यही बोल रही थी कि इस मौसम में ना है ना, इसको क्या क्या खाने का मन कर रहा है, बिरयानी, मिर्ची के पकौड़े, भेलपूरी, मथुरा केक, चाय और पता नहीं क्या क्या। और ये बाहर जाकर चेक कर रही है कि बारिश किस हद तक रुकी। और जैसे ही बारिश रुकी तो हम यहाँ से निकल गए सीधे धनु यात्रा मेले की तरफ।
और जैसे ही हम मेले में पहुँचे, सबसे पहले इसने पूरी की अपनी दिल की मुराद सब कुछ खाकर। और भूख तो मुझे भी लगी थी, इसलिए लगे हाथ तो मैंने भी खा लिया थोड़ा सा भेलपुरी। और बारिश की वजह से रास्ता मतलब इतना गंदा था कि हम लोग ज़्यादा एंजॉय ही नहीं कर पाए। फिर हम पहुँचे हमारे पुराने नेबर्स चाची के यहाँ और बहुत दिन बाद मिले थे तो नंबर्स तो एक्सचेंज होने ही थे। और इन दोनों को पड़ा हँसी का दोहरा, पता नहीं किस बात पे, ये तो इनको ही पता। ये सब बिहारी फैमिली से बिलोंग करते हैं और ये है चाची की बेटी सोनाली और ये उनकी छोटी बहू और उनकी प्यारी सी पोती जो मुझसे बहुत ज़्यादा डर रही थी। और मैंने इसको बहलाने की भी कोशिश की, लेकिन ये देखिए।
जाओ कुआ है जाओ जाओ जाओ।
देखो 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 देखो। देखो देखो हम हम लोग घूमने जाएँगे घूमने जाएँगे।
चॉकलेट नहीं चॉकलेट
अच्छा चॉकलेट खाना है चॉकलेट खाना है।
हाँ हाँ देखो।
अच्छा मोबाइल मोबाइल ये देखो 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 ये देखो ये देखो देखो लिपस्टिक दो।
लिपस्टिक भी है लिपस्टिक भी है।
अच्छा सुनो मेरी बात सुनो मेरी बात सुनो।
लिपस्टिक भी है सुंदर है सुंदर।
ये कौन है?
अरे भाई देखते भाई देखते भाई।
अरे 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 बाबा अरे। और ये उतर गई। और ये वापसी के दिन सुबह तीनों बच्चे मोबाइल में बिज़ी और ये जीजा साली की मस्ती। और आते वक्त हर बार की तरह माँ ये समझा रही है कि ध्यान से गैस पर कुकिंग करना और सीढ़ियों से ध्यान से उतरना, बच्चों को डांटना नहीं, रात को नहाना नहीं, जमाई बाबू का ध्यान रखना, कुछ भी कहें। माँ तो माँ ही होती है, सबसे प्यारी। मस्ती भरे दो दिन हुए ख़त्म और हम आ गए घर वापस। Okay, back to chocolate making process. तो जी मैंने लिया है कुछ बादाम और इसको मैंने ड्राई रोस्ट किया हुआ है माइक्रोवेव में कम से कम एक मिनट के लिए।
तो जी मैंने वाइट चॉकलेट भी बनाए थे, लेकिन उसकी रेसिपी मैं किसी और दिन शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो यहाँ पे मैंने लिया है डार्क चॉकलेट, आप मिल्क चॉकलेट भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने इसको रैंडमली ऐसे ही कट कर दिया ताकि मेल्टिंग में आसानी हो। और उसके बाद इसको माइक्रोवेव करना है थर्टी सेकेंड के लिए और उसके बाद इसको चम्मच से अच्छी तरह से स्टर करने हैं और फिर से थर्टी सेकेंड करने हैं, उसके बाद फिर से स्टर करने हैं जब तक आपकी चॉकलेट मेल्ट अच्छे से नहीं हो जाती। मुझे तकरीबन डेढ़ मिनट लगे थे। यहाँ पे मैं शामिल कर रही हूँ बटर स्कॉच एसेंस और मैंने लिया है ये तकरीबन वन टीस्पून। मेरा चॉकलेट ज़्यादा है इसलिए इतना लगे, वरना अगर आप कम बना रहे हैं तो ड्रॉप्स में लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर इसको अच्छे से मिक्स करने हैं। चॉकलेट्स के लिए अलग से एसेंस आते हैं, आप कोई भी उठा के मत डाल दीजिएगा वरना आपकी चॉकलेट जो है वो फट जाएगी। और यहाँ पे मैंने लिया है सिलिकॉन मोल्ड और मैंने जो लिया है वो है हार्ट शेप की और एक बार शेप की। तो जी हमें ये करना है कि जो हार्ट शेप का है उसमें हाफ हाफ फिल करने हैं हमको और उसके बाद सारे में हाफ हाफ फिल करने के बाद एक एक बादाम डाल देने हैं जो हमने किया है रोस्ट, ठीक है। और उसके ऊपर फिर से हमें क्या करने हैं कि जो हाफ हाफ हमने फिल किए थे उसके ऊपर बादाम डालने के बाद बाकी के फिल कर देने हैं, यानी कि फुल कर देने हैं उसको, ठीक है। और फिर मोल्ड को अच्छे से टैप कर देने हैं तीन चार पाँच बार अच्छे से बिल्कुल, वरना जो चॉकलेट्स है उसमें गैप नज़र आएगी और दिखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। और इसको अगर आप फ्रीज़ में रखें तो दस मिनट और अगर फ्रीज़र में रखें तो सिर्फ दो मिनट, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना रखें। और अगर ज़्यादा रखेंगे तो फिर चॉकलेट्स में स्वेटिंग आ जाएगी, तो इस वजह से अगर फ्रीज़र में तो दो मिनट और अगर फ्रीज़ में तो दस मिनट। उसके बाद मैंने पोर कर दिया बार वाले मोल्ड में और ये बिल्कुल टेस्ट वैसी करेगी, इसमें कोई भी फिलिंग ऐड नहीं करी हूँ, इसलिए बिल्कुल डेयरी मिल्क का जो पहला वाला वर्जन आया था हम लोगों के पास सबसे पहले, जो बिल्कुल वैसा वाला टेस्ट करेगी ये, तो आप ट्राई ज़रूर करें घर में। मेरा दावा है कि आप रिग्रेट बिल्कुल भी नहीं होंगी, सच में बिल्कुल मार्केट जैसा बनने वाला है ये। तो जी हाथों में है ना बड़ी चिपचिप हो रही थी, तो फिर मैंने अपने हाथ धो लिए और फिर अच्छे से टैप करने के बाद मैंने इसको रख दिया दस मिनट के लिए फ्रिज में। और फिर बारी आई इसको डिमोल्ड करने की। जी हाँ, आपको साइड में वाइट चॉकलेट दिख रहा होगा और इसकी भी रेसिपी मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ नेक्स्ट किसी वीडियो में। तो आप ये देखिए डिमोल्ड करना कितना आसान है डार्क चॉकलेट, और दिखने में भी कितना प्यारा है ये।
और फिर ये है ना जो सिंगल पीसेस है, उसको क्या है ना कि ये आ, मैंने थोड़ा शायद ज़्यादा डाल दिया, इसलिए थोड़ा बाहर मतलब इसके कान नाक निकल आए हैं। आप थोड़ा कम डालिए। और ये जो वाइट वाइट दिख रहा है, ये मैंने वाइट चॉकलेट जो बनाया था वो थोड़ा सा रह गया होगा शायद उसके पार्टिकल्स, तो वो भी आ गए इसके ऊपर। और इसको डिमोल्ड करना सच में बहुत ज़्यादा आसान है।
ये एक्चुअली है आ, मैं अपने बहन के लिए बना रही हूँ। मैं जा रही हूँ अपनी मायके तो मेरी बहन को जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है उसको चॉकलेट्स। तो मैंने सोचा कि जबकि मैंने घर में सीख लिया है तो क्यों ना मैं घर से बना के जाऊँ। और ये सरप्राइज़ है उसको नहीं पता कि मैंने घर में बनाया है। और जब तक वो इसको खाएगी आ, मतलब जब तक ये वीडियो देखेगी तो तब तक वो खा चुकी होगी तो मैं अच्छे से सरप्राइज़ दे सकती हूँ उसको। तो जो चॉकलेट्स मैंने अभी इससे पहले आपको दिखाया है वो मैंने परसों बनाए थे और कल ही ख़त्म हो गए तो वो तो फिर मुझे आज ये दोबारा से बनाना पड़ा। और मैं दिखा देती हूँ आपको थोड़ा करीब से क्योंकि यहाँ आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। गिर ना जाए कहीं। ठीक है? ये है। मेरे पास दो ही मोल्ड है, एक ऐसे छोटे छोटे हार्ट शेप के और ऐसे सिंगल वाले पीस के। ठीक है? नीचे का जो है वो एकदम डार्क चॉकलेट है और ये मिल्क चॉकलेट। और ये ये भी मिल्क चॉकलेट। तो ये पिघल के कहीं हाथों में थोड़ा थोड़ा लगने लगा है। इससे पहले हम जल्दी से इसको असेंबल करते हैं, देखते हैं किस तरह से हम इसको मतलब थोड़ा अच्छे से, अगर किसी को कुछ देना तो थोड़ा अच्छे से देना चाहिए ना। तो गिफ्ट तो पैकिंग नहीं करूँगी, बस एक रैप है ताकि ये जो हाथों में लग रही है लगे ना। और इसके लिए मैं ये लेके आई थी, अब मैंने आपको दिखाया था ब्लू कलर का चॉकलेट रैपर है ये। ब्लू तो दिख ही नहीं रहा है। ओके, कोई नहीं, जब मैं इसको असेंबल करूँगी तो दिखेगा फिर। तो लेनी है एक ब्लू शीट, इसको उल्टा करें और जो ये डिज़ाइन वाला है इसको रखेंगे यहीं पे, ठीक है, डिज़ाइन वाला पीछे। उसके बाद इसको सिंपल, बिल्कुल सिंपल। एक्चुअली मुझे लगता है ये एक में दो पीस भी आ जाएँगे, तो मैं ट्राई करूँगी क्यों ज़्यादा ज़ाया करें। ये 150 का था तो इसलिए हम ज़्यादा ये कोई सेल तो नहीं कर रहे हैं, खुद ही खाने के लिए है। तो अगर एक में अगर दो चॉकलेट्स आ रहे हैं तो फिर इजीली हम लोगों को वही फॉलो करना चाहिए ना। ये देखिए हो गया, ठीक है।
अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए एंड thanks मेरे साथ जुड़े रहने के लिए।